एक detective को एक आदमी को cheat करते हुए पकड़ने का काम मिलता है ये काम वो जब करने के लिए गया तो उसे hire करने वाली और जिसों से पकड़ना था इन सब की dead bodies उसे मिली अब इसके पीछे कौन था ये आज के हमारे movie The Saint में हम देखेंगे ये एक बहुत यह चीजी suspense और mystery movie है विशान तक ज़रूर देखेगा इसके twist भी आपको बहुत पसन आएंगे और आपको वीडियो अच्छा रखता है तो प्लीज लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा और बिना किसी तरीके explanation स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा main character कैंग हमसे introduce होता है कैंग पहले एक detective था पर उस पर इलजाम लगा कि अपनी superior की wife के साथ intimate हुआ है इस inquiry की वज़े से उसे 2 साल के लिए suspend कर दिया गया था इस time में कैंग ने अपनी detective agency खोली है अगर किसी को लगता है कि उनका partner उन पर cheat कर रहा है और उन्हें उन्हें पकड़ना है तो इस सब लोग कैंग के पास आते है कैंग का एक उसूल है कभी भी किसी पर भी cheat नहीं करना चाहिए जब उस पर इलजाम लगा तो उसने strictly कहा था कि वेन ऐसा कुछ भी नहीं किया वो सिर्फ गलत condition में दिख गया था इस इलजाम की वज़े से उसकी wife भी उसे छोड़ कर चली गई है इस scene में कैंग के पास कुछ clients आये थे तो उनके वो help कर देता है कैंग को अपने काम में जी पॉंग help करता है जी पॉंग पहले ex-con हुआ करता था फिर कैंग नहीं उसे hire कर लिया जी पॉंग दिखने में कि उसकी हरकते थोड़ी सी dumb luck सकती है और बहुत ही जादा smart होता है जितने भी cases इन्होंने solve किये थे इसके सारी evidence उन्होंने अपने office में रखे है जी पॉंग ने कैंग को याद दिलाया एक बहुत beautiful सी लड़की के साथ आपकी appointment है इसके लिए कैंग भी excited था यह लड़की आई और उसका नाम था सुजीन सुजीन कहती है मेरा husband मुझ पर जीट कर रहा है उसे मुझे रंगे हाथ पकड़ना है यह सब उसे करना तो था पर जादा और शूर नहीं थी कैंग उसे कहता है क्या तुम्हे लगता है तुमने कुछ गलत किया वो गहती है कि मेरा husband मुझ पर चीट कर रहा है उसने सब कुछ गलत किया है कैंग कहता है तो फिर क्या बात है हम डारेकली जाएंगे और एविडेंस लेकर आएंगे कोरिया में कोई भी एडिल्टरी करता है तो उसे डारेकली जेल जाना पड़ता है यही सजा दिलाने के लिए सुजिन के husband की वो वीडियो टेप लेकर आएंगे जिसे सब कुछ प्रूव हो जाएगा इसके बाद नेकसिन में कैंग अपनी वाइफ यंग से मिला यंग उसे फिर से डिवास पेपर देती है वो बहुत दिनों से ट्राय कर रही है पर कैंग इन पेपरस पर साइन ही नहीं करता वो उसे फिर से कन्विन्स करने की कोशिश करता है कि मैंने तुम पर चीट नहीं किया पर यंग इस बात को नहीं मानती है इसके बाद रात में कैंग सुजिन के हस्बन को पकड़ने के लिए मौटल में पहुचा मौटल में उसे एक कपल ने देखा था उसने सुजिन के हस्बन का डोर नौक किया और कहा कि मैं गलत रूमें पहुच चुका हूँ वो अपॉलोजाइस करकर वहाँ से चला जाता है वो सिर्फ कन्फरम कर रहा था कि सुजिन का हस्बन किसी और लड़की के साथ है साइड के रूम में सुजिन थी तो उससे मिला सुजिन कन्फियूस हो गई थी अब वो नहीं चाहती थी कि उसका हस्बन कोई भी ट्रवल में आए वो रोने लग गई कहती है मैं बहुत हर्ट हूँ वो ड्रिंक कर रही थी तो कैंग को भी ओफर करती है वो रो रही थी हर्ट थी इसलिए कैंग भी उसे सहारा देता है वो उससे किस्ट कर ले थी इसके बाद रात में कैंग उठा और अपनी गल्ती उसने रियलाइस कि वो कभी भी ऐसी कोई भी चीज़ नहीं करता उसने लाइट आन किये तो देखा कि सुजिन की डेथ हो चुकी है वो बहुत ही ज़ादा डर गया इसके बाद वो सुजिन के हस्बन की रूम में गया वहाँ देखा तो वहाँ उसकी भी डेट बॉड़ी पड़ी हुई थी उसके पीछे से एक लड़की आई यह लड़की भी डेट बॉड़ी देखकर बहुत डर गई थी कैंग उसे बुझता है तुम कौन हो वो कहती कि मेरा नाम सुजिन है और है मेरा हस्बन कैंग यह सुनकर सप्राइस्ट हो गया उसने उसका आईडी चेक किया तो सब को सही था अब यह बहुत ज़ादा कन्फियूज हो जाता है कुछ में फिगर आउट नहीं कर पाता सुजिन कहती कि मैं शावर में थी यहाँ आई तो डारेकली डेड़ बॉड़ी देखिए कैंग कहता है कि अब हमें डरना नहीं है यहाँ पर हम दोनों अंजान से होटेल में है हमारे साथ दो डेड़ बॉड़ीज है अगर किसी को इसके बारे में पता चला तो सब लोग हम पर इशक लेंगे कैंग जल्दी से गया और होटेल की रेकॉर्डिंग्स चेक की किलर ये रेकॉर्डिंग भी लेकर गया था अब कैंग डिसाइड करता है इस सब सिचुएशन को हैंडल कर लेगा उसने जीपों को कौल लगाया यहाँ का पूरा क्राइमसीन उन्होंने साफ कर दिया एक रिमोट सी जगा पर जाकर ये बोडिगार्ड कराते है ये सब हो जाने के बाद कैंग को बहुत सारे सवाल थे उसके पास जो आई थी वो सुजिन कोन थी सुजिन का आईड़े उसके पास था तो डारेकली उसकी घर पर वो पहुच जाता है वो घर में सुजिन के उसके बॉइफरेंड के साथ फोटोस देखता है उसने सब ड्रॉवस वगरा चेक किये तो नोटिस करता है सुजिन के पास कैंग की सब कुछ हिस्ट्री थी उसे जान भुच कर उसने चूस किया था इसे वो और भी जादा कन्फियूस्ट हो गया एक्चुल जो जिन्दा सुजिन है उसे कैंग कहता है सब कुछ नॉर्मल चलने तो एक वीक हो जाने के बाद अपने हजबन को मिसिंग रिपोर्ट कर देना सुजिन बहुत ही डर गई थी उसे लगता है उसे सब कुछ पुलिस को बता देना है उसने विरोने कॉल कर दिया पुलिस आते हैं और सुजिन से क्वेश्चन पुछते है सुजिन कहती है कि वो बिजनेस ट्रीप पर गया हुआ था पुलिस को लगा कि वो किसी और लड़गी के साथ गया होगा वो इस बात को सिरियसली ले नहीं रहे थे सुजिन उसे सब कुछ बताने वाली थी तब ही क्यांग बहाँ पोँच गया क्यांग के दो साल कंप्लेट हो चुके है अब वो डूट्यू पर आ सकता है वो यही रिजन दूसरे पुलिस को भी देता है क्यांग ने सुजिन को कुछ भी बताने से रोक लिया क्यांग ने सुजिन के हस्बन की गाड़ी ठिकाने लगाने का काम ये जीपॉंग को दिया था जीपॉंग को ये गाड़ी अच्छी लगी थी तो सिर्फ उसने वो गाड़ी छुपा दि ये अब डारेक्ली पुलिस को मिल चुकी है सुजीन को जब ये पता चला तो सब कुछ सच-सच बदाने के लिए पुलिस टेशन आ गए वो कुछ बदा पाए इससे पहली कैंग ने उसे रोक लिया उसने का रियल किलर को में ढून लोंगा सिर्फ मुझे थोड़ा सब वक्त दो वो पुलिस टेशन में आही चुकी थी तो फिर से पुलिस उससे क्वेशन करते इस बार हो गहती है इसायद मेरे हजबन का किसी से चक्कर चल रहा था मैंने उसे फोन पर बात करते हुए देखा था कैंग की वाइव यंग ये भी एक पुलिस ओफिसर ही है उसने कैंग और सुजीन को एक साथ बात करते देखा उसे लगता है इनके बीच कुछ ना कुछ तो है सुजीन जब चली गए तो यंग कैंग से यहती है इसका सेंट बहुत ही सिडेक्टिव है हजबन मिसिंग होने के बात भी इसके पास परफियूम लगाने का टाइम है उसना कुछ तो जरूर गड़वड है पुलिस ने सुजीन के हजबन के सब कॉल रिकॉर्स निकल वाए उन्हें पता चला कि उस सुजीन के अलावा इसे और लड़की से बात करता था उसका नाम भी सुजीन ही था इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए एक डिडेक्टिव इसका नाम हान एक कैंग को लेकर डेड़ सुजीन के घर पर चला जाता है डेड़ सुजीन ये अपने बॉइफरेंड के साथ रहा करती थी उन्हें उसके बारे में उसे पूछा तो बॉइफरेंड कहता है एक मेना हो गया घर से चली जा चुकी है मैं उसका जीम ट्रेनर हुआ करता था हम रिलेशनशिप में आये पर वो सैटिसफाइड नहीं थे उसने फिर एक अमीर आदमी को पकड़ लिया उसका प्लान था कि उससे बहुत सारे पैसे लेगी और इस कंट्री से भाग जाएगी इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कैंग रियल सुजिन के घर पर आया हुआ था वो घर पर नहीं थी तो उसकी मेड से वो बात करता है उसने उसे बहुत सारे पैसे ओफर किये तो गहती है सुजिन को उसका हस्बन बहुत मारा करता था को इस टाइम पहले उसने पुलिस को भी बुलवाय था अब कैंग को शक जाता है कि शायद सुजिन इस सब में involved है अब कैंग सुजिन से मिलने के लिए गया वो जिम में थी उसकी बाड़ी पर उसने नोडिस किया कि बहुत सारे मार्ग से है यह उसे कहता है तुम्हारा हस्बन तुम्हे मारा करता था उसके पास बहुत सारे पैसे थे इसी वज़े से शायद तुमने उसे शादी की थी अगर तुम उसे नहीं मार डालती तो एक दिन वो तुम्हें मार डालता यह मर्डर तुमने ही किया है सूजिन इस बात पर बहुत गुसा होगे गहती है कि हाँ से चले जाओ और वापस फिर से कभी मता ना रात में कैंग सूजिन पर नज़र अग रहा था सूजिन उसके सामने नूड होकर बात लेने के लिए चली जाती है उसे कॉल करती है पुछती है क्या तो मैं लोगों पर नज़र रखने में मज़ा आता है अंदर आ जाओ मुझे तुमसे कुछ बात करनी है सूजिन उससे कहती है मेरा फर्स्ट हजबन उससे बहुत प्यार करता था अगर मैं किसे से बात भी करो तो भी हो जेलस हो जाता था उसे मारने भी लग गया था इन सबसे उतंग आ गए उसे छोड़ दिया अमने एकस हजबन से जब उसने शादी की तो उसका बहुत खैल रखता था पर एक दिन सूजिन को पता चला कि उस पर चीट करा है उसने उसे कंफरेंट किया तो इस बात से उसका हजबन बहुत ज़्यादा घुसा हो गया इस हजबन ने भी उसे बहुत मारा था वो रोने लग जाती है कैंग से कहती है कि वो जैसा भी था वो उसे बहुत प्यार करती थी वो उसके जाने के बाद वो उसे मिस्स करती हो मैं कभी भी उसे मार नहीं सकती है अगली दिन कैंग अपनी वाइफ के साथ था उसे फिर से मनाने की कोशिश करता है रेचानक से उसे सुजीन का कॉल आ गया वो कहती है मेरा आफटरनून से कोई पीछा कर रहा है वो जल्दी से उसके घर पर पहुच जाता है वो उसने देखा कोई सुजीन पर नज़ा रख रहा था कैंग उसके पीछे भागा उसे पकड़ लिया इन दोनों में फाइट होती है पर फिर भी वो आदमी यहां से भाग जाता है इस फाइट में कैंग बेहोश हो गया था तो सुजीन उसका खैल रख दिया उसे होश आया तो कहता है कि यह सब चीज़े बहुत ही स्टेंज है तुम्हारा जो सेंट है यही सेंट डेड सुजीन का भी था यह करीब आ गये थे सुजीन उसे किस करने वाली थी तब है उसे कॉल आ गया पुलिस को सुजीन का हजबन और दूसरी सुजीने दोनों मिल चुके है पुलिस को इनकी डेड वाड़ी को लेकर एक अनानोमस टिप मिली थे कैंग और सुजीन चब एक साथ थे तो कहता है डेड वाड़ी उसके बारे में सिर्फ तीन लोग को पता था मुझे जी पॉंग और तुम्हें उसे लगता है कि सुजीन ने ये सब किया है उसने बूचा कि अब दुमारा निक्स प्लान क्या है सुजीन ने सुनकर गाड़ी से निकल गई कैंग उसके पीछे पीछे आया कहती है मैंने कुछ भी नहीं किया वो रोने लग गई थी ये दुनों करीब आ गए और किस कर लिया डेर सुजीन कैंग से मिलने उसके आफिस आई थी यहाँ के कॉल रेकॉर्ड से पुलिस को इस आफिस के बारे में पता चल गया कैंग को भी पता चल जाता है सब लोग वहाँ रेट डालने के लिए जा रहे है उसने जल्दी से जीपॉंग को कॉल किया और कहा कि सब कुछ वहाँ का साफ कर दो इनके पास टाइम बहुत ही कम था पुलिस के साथ कैंग भी वहाँ पोश गया वो डर रहा था इसायद पुलिस को सब कुछ मिल जाए पर जीपॉंग ने सब कुछ साफ कर दिया है इस ओफिस से पुलिस को पता चला इसमें जीपॉंग इन्वाल है सब लोग उसे ढोडने लग जाते है डिरेक्ट्टू हान को लगता है जीपॉंग अकेला इस सब चीज़े नहीं कर सकता इसमें और को इन्वाल्ड है इसके पास सुजिन के हजबन का फ्यूनरल था इस पर कैंग भी आया कैंग और सुजिन ये अकेले ग्रूम में मिलते है यहाँ पर एक दुसरे को किस करने लग गए कैंग अपने आपको कंट्रोल नहीं कर पाया उस सुजिन के साथ इंटिमेट होने वाला था तभी अपना रिफलेक्शन उसने एक मिरर में देखा उसने रियलाइज किया कि सब कुछ गलत है वो कभी भी अपनी वाइफ पर चीट नहीं कर सकता अगले दिन स्टेशन में कैंग की वाइफ ने उससे बुल वाया वो कहती है यह सुजिन के कॉल रेकॉर्ड्स है जिस दिन उसका मर्डर हुआ उस दिन तुमसे बात करना है बहुत ही स्टेंज है कैंग कहता है यह बात जरा बड़ी है इससे कुछ भी कंक्लूजन मत निकालो यहाँ पुलीस स्टेशन में हम देखते है एक कबल आया हुआ था वही कबल है जिन्होंने कैंग को मोटेल में देखा है कबल मेंसे आदमी कैंग को पहचान लेता है वो कहता है कि मैंने तो इससे ही देखा था कैंग बहुत ही डर गया कैंग उसके पास जाकर उससे थंकाता है कहता है कि मैं एक पुलीस ओविसर हो तुम वहाँ मुझे कैसे देख सकते हो वो आदमी भी डर कर अपना स्टेटमेंट चेंज कर लेता है कैंग के फ्रेंड को पता चल गया कुछ न कुछ तो गड़बड है फिर रात में उसे डीनर पर पुछता है तुम में और सुजिन में चल कह रहा है कैंग कुछ भी नहीं बोलता तो उसका फ्रेंड कहता है इससे तुम बहुत बड़े टरबल में आ सकते हो पुली स्टेशन में कैंग के खिलाफ सबूत देने के लिए एक डिलूरी मैन आया हुआ था कैंग उसे पहले ही पकड लेता है पुछता है तुम्हें किसने देने के लिए कहा उसने कहा एक बहुत ही आट्रेक्ट्ट्य लड़की थी उसका सेंट बहुत ही ब्यूटिफुल था कैंग अब 100% शूर था सुजिन उसे फसाना चाहती है उसके पास आया और कहा तुमने ही उसे मारा है सब कुछ मुझे सच-सच बताओ सुजिन ने कहा मेरा हस्बन बहुत ही आजीब था वो चाहता था कि जब वो किसी और के साथ इंटिमेट हो तो मैं उन दोनों को देखू मैंने इसा नहीं किया दिन उसने मुझे पान कर जबरदस्ति उसे देखने के लिए मजबूर किया था जिस रात उसकी डेथ हुई तो इस सब के लिए मैं मान गई थी इसलिए हम सब होटेल पर थे कैंग कहता है कि अब सब कुछ खतम हो चुका है वो इसे कफ करता है और सुजिन कहती है तुम भी वहाँ थे मैं बुलीश को बता दूँगी कि तुमने दुसरी सुजिन को और मेरे हस्बन को मार डाला तुम दूसरी सुजिन के साथ इंटिमेट हुए थे तो पुलिस की रिपोर्ट से ये भी साबित हो जाएगा सुजिन फिर से कहती है कि मैंने मेरे हजबन को नहीं मारा अब कैंग कोश कर भी नहीं सकता कैंग को राद में पुलिस स्टेशन से कॉल आया उसे पता चला सुजिन के बॉड़ी इपर जीम ट्रेनर जो पाउडर यूज़ करते है वो पाया गया है कैंग का शब डेड़ सुजिन के बॉइफरेंड पजाता है कैंग ने फिर उसके सब कुछ कार रेकॉर्ड से करनी कलवाए उसे पता चला डेड़ सुजिन का बॉइफरेंड उस रात इसी एरिया में था यानि कि वही असली किलर है नेकसिन में बुलिस स्टेशन में था उसके फ्रेंड हान को पता चल गया था कि जीपॉंग और कैंग ये दोना एक साथ काम करते है वो से अरेस्ट करने की कोशिश करता है और वहाँ से भाग जाता है कैंग को भागने में शिपॉंग ने हेल्प की रात में कैंग डेड़ सुजिन के बॉइफरेंड को पकड़ने के लिए गया इसके पैरलल में हम देखते हैं कि रियल सुजिन पुलीस टेशन में आज चुकी है वोने बताती है कि डेड़ सुजिन मेरे हजबन को ब्लैक मेल कर रही थी उसने कैंग को भी अपने प्लाइन में शामिल किया था डेड़ सुजिन का काम हो गया तो उसके बाद वो कैंग को भी ब्लैक मेल करने लग गया इसके बाद कैंग ने उसे और मेरे हजबन को दोनों को मार डाला मैं खुद इसकी विटनेस हो मैंने कैंग को मेरे हजबन को मारता हुआ देखा था मैंने पुलिस को कुछ भी नहीं कहा क्योंकि कैंग उसके बाद मुझे ब्लैक मेल करने लग गया मेरी हजबन की प्रॉपर्टी में उसे 30% चाहिए थे अब सब पुलिस को लगता है कैंग 100% कल्परीट है इसे के पैरलेल में कैंग ने डेर्ड सुजिन के बॉइफरेंड को पकड़ लिया है इन दोनों में फाइट होती है कैंग उसे बुछता है तुमने इस सब किया क्यों डेर्ड सुजिन मेरे पास क्यों आई थी वो कहता है इन सब के पीछे एक्चोट सुजिन ही है उसे पदा चल गया था कि उसके हस्बन का और मेरी गर्फरेंड का अफेर चल रहा है वो फिर मेरे पास आये उसने कहा कि उसकी प्रॉपर्टी के 30% मुझे दे देगी इसके बदले में मैंने उसके हस्बन और मेरी गर्फरेंड को मार डाला सूजिन नहीं मेरी girlfriend को तुम्हारे पास भीजा था Kang सप्राइस था इस सूजिन उसे क्यों frame करना चाहती थी इसी confrontation में फिर से boyfriend Kang को मारने लग जाता है वो से मार ही डालता पर तब यहाँ पर young बोज गई वो डेड़ सूजिन के boyfriend को मार डालती है Kang और young यह police station में आये सब को समझाने की कोशिश की पर कोई भी माना नहीं सूजिन कैंग के खिलाफ एक witness बन चुकी थी अब कैंग की help कोई भी नहीं कर सकता कैंग handcuffed था उसे मिलने के लिए young आई उसे कहता है मुझे सिर्फ थोड़ा सा time दो मैं सब को सही कर दूँगा यंग को भी लगता है कि कैंग इनोसंट है वो उसके कब्स खोल देती है कैंग अपने superior को gun लगा कर वहाँ से भाग जाता है वो directly सूजिन के पास आया इसी के parallel में सूजिन ने उस रात की hotel की recording ये young को भीज दी थी इसे प्रूव हो जाता है कि कैंग इनोसंट है इसमें साफ साफ दीख रहा था कि सूजिन के dead boyfriend ने ही सब को मारा है कैंग अब सूजिन से तो मिला पर उसने उसे जाने दिया थोड़ी दर में बुलिस भी वहाँ पोश गया अब कैंग पर कोई भी चार्ज नहीं लगेगा पर हान पूछता है तुमने सूजिन को जाने क्यों दिया कैंग ने कहा कि वो अल्रेटी चली जा चुकी थे हान को मालूम था कि वो कुछ ना कुछ तो छिपा रहा है अब में कैंग जब सूजिन से मिला तो क्या हुआ था या पता चलेगा सूजिन उसे बता देती है ये रेकॉर्डिंग्स मैंने तुमारी वाइफ को भीज दी है अब तुम पर कोई भी शक नहीं करेगा कैंग ने उसे पूछा तुमने मुझे क्यों चूस किया वो कहती है अल्रेडी तुमें तुमारी वाइपर चीट करने के लिए सस्पेंट कर दिया गया था सब लोग तुम पर ही शक करते मेरे प्लान के लिए तुम बहुत ही इंपोर्टन थे तुमने क्राइम सीन को सही से साफ कर दिया था जैसा हो जाती थी सब कुछ वैसा ही हुआ वो फाइनली कहती है मुझे अभ यहाँ से जाने दो अगर मैं पकड़ी गई तुम भी ट्रबल में आ सकते हो इसके बाद कैंग ने उसे जाने दिया कैंग अंडर सस्पिशन ही था उस पर कोई भी चार्ज नहीं लगे पर फिर भी उसे जेल में थोड़ा सा जाना पड़ा था वो जब जेल से वापस आता है तो उसकी वाइफ उसका वेट करे ही थी सुजिन ने यंग को बता दिया है कि वो कभे भी उसके साथ इंटिमेट नहीं हुई कैंग के वाइफ को जो भी लगा था यह सब उसकी मिसंडेस्टेंडिंग थी उसे सब चीजों के लिए माफ कर देती है अब मूवी में थोड़ा सा टाइम गुज़र चुका है कैंग का अब एक बहुत ही सक्सेसफुर ओफेस है अब बहुत दिनों बाद उसके पास एक लाइंट आई कहती है मेरा नाम सुजीन है उसने उसे बॉक्स दिया इस बॉक्स में कैंग ने देखा तो एक टिकेट और एक फोन था उसे कॉल आया और इस सुजीन का था वो खैती है मैंने तुमारे साथ जो भी किया इस सब के लिए मैं सौरी हू कैंग उसे बुच्छता है तुम अगर चाहती तो मुझे फ्रेम कर सकती थी तुमने मुझे जाने क्यों दिया वो कहती है जो भी आदमी मुझे लाइफ में मिले सब कुछ बहुत ही घटिया थे मेरा एक्चुल में खयाल सिर्फ तुमने रखा था मुझे जब भी तुम्हारी जरुवत हो दी थी तुम आज आते थे अब सुजिन के पास बहुत सारे पैसे है तो कहती है अगर तुम चाहो तुम मेरे साथ आकर रह सकते हो उसे मिलने के लिए ही उसने फ्लाइट का तीकिट भेज़ दिया है क्यांग गयता है यह मेरी फैमिली है उसका रूल है कभी भी वो चीट नहीं करता वो अब अपनी लाइव से खुश था इसे मुमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है अगरे मिस्ट्री आपको पसन आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा हम फिर से मिलेंगे और एकन मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये